तो है गाइद इस इसमी मयंक और आप सबका वापस सौगत है हिस्ट्रे शॉर्ट के सीरीज में यह हमारी एपिग्राफी की फाइनल वीडियो होने वाली है तो चलिए शुरू करते हैं पिछली वीडियो में हम लोगों ने पढ़ा था डोनेटिव इंस्क्रिप्शन की कैटेगिरी जिसमें हम लोगों ने रिलिजेंस इंस्क्रिप्शन को पढ़ा था आज हम देखने वाले हैं रॉयल लैंड ग्रांट्स को तो चलिए शुरू करते हैं So, Royal Land Grants are the most important among the Donative Inscriptions. So, Donative Inscription में जो सबसे important category आती है, वो आती है Land Grants की. और जितने भी Land Grants हैं, वो mostly हम लोगों को Copper Plate के उपर Inscribed मिलते हैं. अब बाद आती है कि ये किसको दिये जाते थे? So, mostly जो Land Grants थे, या और भी तरीके के जो Grants होते थे, वो ब्रामडों को, या फिर Religious Establishment को, यानि कि धार्मिक स्थलों को दिये जाते हैं. अगर बात करी जाए, सबसे शुरुवाती दिनों के Stone Inscriptions की, जिसमें Land Grants का जिक्र किया गया है, तो वो सातवहन पीरड के आते हैं, और स्चत्रप पीरड के आते हैं. ये एकदम शुरुवाती दोर के हैं, और इसमें क्या होता था कि Land Grants के साथ-साथ बहुत सारे तरीके के Tax Exemptions भी दिये जाते थे, जैसे कि माली जे उन्हें Tax से बिलकुल छूट दे दी जाती थी, या Tax काफी हद तक कम कर दिये जाते थे, तो इस तरीके के जो उन्हें Benefits थे, Tax-Lated Benefits वो भी दिये जाते हैं. आगे जब हम बात करते हैं, Mid 4th Century की, यहाँ पर पल्लव डैनस्टी है, वहाँ के हमें कुछ Copper Plate के Grants हमें Recover हुए हैं, और अगर North India की बात करी जाए, नॉर्थ इंडिया में one of the earliest Copper Plate Grants from the North India is 4th Century Sea Culture Grant of King ईश्वर रदा, तो ईश्वर रदा राजा है, जो की कल्चुरी डैनस्टी खाथा, हमें उसका North India में Copper Plate Inscription मिले हैं, आगे क्या होता है कि Copper Plate Inscriptions जो होते हैं, उनकी जो grant होती है, वो काफी जादा बढ़ जाती है, और यह हमें कैसे पता चलता है, क्योंकि Copper Plates हमें बहुत जादा recover होने लगती है, और Early Medieval Period में काफी जादा बढ़ी संख्या में यह हमें देखने को मिलते हैं, अगला टॉपिक जो आता है, वो आता है प्रशस्ती इसके बारे में, आपने मुवीज में देखा होगा ना, ऐसे कहा जाता है, एक आदमी आता है, हाथ में एक रॉयल इंस्क्रिप्शन लेकर के कुछ काघस टाइप कवर बोलता है कि महाराजाओं के महाराजा चक्रवर्ती राजा का यह संदेशा है, तो वैसे ही यहां पर भी हम लोगों को प्रशस्ती याने की कुछ गुडगान टाइप की बाते यहां पर लिखी होती थी राजा के बारे में, और फिर नीचे बाकी डिस्क्रिप्शन चीजों के दिया रहता था, बाकी इन्फॉर्मेशन दी रहती थी, ठीक है? तो रॉयल इंस्क्रिप्शन क्या होता था, प्रशस्ती इसके साथ शुरू होते थे, फॉर रिफरेंस हाती गुंफा इंस्क्रिप्शन जो की राजा खारवेल का था, खारवेल कहां कलिंग में और कलिंग कहां उडिसा में, ठीक है? दूसरा है इलहाबाद प्रशस्ती, सो इलहाबाद प्रशस्ती किसकी है? समुद्र गुप्त की, जो की 4 सेंचुरी का राजा था और ये गुप्त डैनस्टी को बिलोंग करता था, समुद्र गुप्ता फौंड़ेट आल इंडिया अंपायर आफ्टर मॉर्यन्स, सो मॉर्यन पीरेड के बाद जो अगला All India Empire याने की अखिल भारतिय समराज का जो निर्माड किया गया वो समुद्र गुप्त के द्वारा किया गया और हिस्टॉरियन A.V. Smith ने समुद्र गुप्त को भारत का नेपोलियन या नेपोलियन ऊफ इंडिया कहा था. अब हम बात करते हैं कुछ miscellaneous चीज़ों की जो की inscriptions से related है So inscriptions found with record of building waterworks So waterworks से related चीज़ों के जो structure बनाए गए हैं उनसे related हमें inscriptions पराप्त हुए हैं Wells यानि की कुएं बनाने के भी inscriptions हमें पराप्त हुए हैं और charitable feeding यानि की लोगों को खाना खिलाने के भी inscriptions हमें पराप्त हुए हैं तो यह हमें कुछ-कुछ दिखाता है कुछ-कुछ PWD की हमें याद दिलाता है जिस अपने होते हैं और उससे related यह उसके records थे एक और important inscription है जो की है जूनागड inscription जूनागड inscription को ही गरनार inscription कहा जाता है So it is about building and ancient water reservoir एक बहुत ही पुराने water reservoir को बनाए गया था यह हमें उसके बारे में information देता है इसका जो काम था वो चंद गुत मौर के समय में शुरू हुआ और अशोका के टाइम में खतम हो गया आगे क्या होता है इसके रिपेरिंग का काम जो होता है वो शचक राजा रुद्र दामन कराता है 2nd century AD में और फिर इसका अगेन इसके जो रिपेरिंग होती है वो सकंद गुत के दौरा जो की गुत पीरिड को बिलॉंग करता था उसने इसके रिपेरिंग 5th century AD में कराई है इसकी क्या है 1000 साल पुरानी हिस्टरी है इस reservoir की और यह काफी चौका देने वाली बात है कि अखिर इतना important reservoir है यह और उसकी 1000 तक सालों तक उचलता रहा और उसका रिपेरिंग का काम भी होता रहा तो यह इस बात को भी दर्शाता है कि उस समय water conservation से related कितना काम उस समय के राजाओने या शाशकों ने किया था हमें कुछ और mislaneous type की inscription देखने को मिलते हैं जैसे की labels, graffitis, religious formula writing on the seal religious formula जैसे कि आपने वो देखा होगा ना ऐसे राशी वाशी type कुछ बनाते है इस तरीके से और कुछ formula और formula type लिखते हैं तो वो सब हमें seals के उपर लिखे हुए मिले so that is also a kind of inscription and that comes under the category of mislaneous type कुछ inscription हमें मिले हैं Madhya Pradesh से जिसमें हमें संस्कृत grammar की हमें समरी देखने को मिलती क्या अखिर संस्कृत कैसे लिखी जाए जो भी से related जो rules and चीजें हैं वो हमें MP के inscriptions में देखने को मिलती है एक बड़े कमाल तरीके का inscription हमें और मिलता है वो मिलता है footprint inscription footprint inscription जिसमें क्या होता था कि किसी महान इंसान के या किसी राजा के या किसी पवितर इंसान की इस तरीके से ना ये देखें यह पर बना दिया गया, उसका फुट्प्रिंट कर दिया गया, अब यह भी एक तरीके का इंस्क्रिप्शन है, अब लोग चाहिए इसकी पूजा करें या फिर उन्हें याद करें, तो यह लोगों के उपर होता था, अगले पॉइंट आता है, इंस्क्रिप्शन ऐसा, सोर्स के होते हैं, वो समय के साथ क्या होते हैं, खराब हो जाते हैं, लेकिन जो इंस्क्रिप्शन होते हैं, वो खराब नहीं होते हैं, क्योंकि यह स्टोन के उपर होते हैं, वोड के उपर होते हैं, मेली या कॉपर प्लेट के उपर होते हैं, तो यह काफी डूरेबल होते हैं, य जिस event के ये होते हैं, जिस event के बारे में ये बाते बता रहे होते हैं, ये जनरली उसी period में उके रह जाते हैं, और ये एक time और एक जगे से connected होते हैं, difficult to make changes and can be detected, अब माली जे कोई inscription छप गया, माली जे उसमें कुछ इस तरीके से लिखा हुआ है, तो उसको फिर change करना, कि आग बड़ा advantage है, अगर literary sources से इसको compare किया जाए, तो ये हमें जो है, actual information देता है लोगों की, कि लोग क्या करते थे, जबकि literary sources जो होते थे, वो theoretical बाते ज्यादा करते हैं, इसी के साथ साथ ही हमें political history की भी information देता है, ये बात हम already discuss कर चुके हैं, ये हमें geographical spread के बारे में भी बताता है, geographical spread के बारे में कैसे बताता है कि जिस जगे पर inscription मिले हैं, जिस राजा के इसका मतलब है कि वहाँ वहाँ पर उसका influence रहा होगा, आगे बढ़ते हैं, तो प्रशश्ती हमने देखा, तो प्रशश्ती क्या अगरती है, राजा कब राजा बना और उसकी जो dynasty है, उससे related information हमे देती है, इसी की साथ-साथ अगर मालीजे को inscription हमें मिला है, और उसमें कोई conflicting claim है, तो हम कोई और inscription उसी period का लेकर के उसे cross check भी कर सकते हैं, for example, गुरजर पतिहार का जो राजा था वद सराज, उससे related एक हमें inscription मिला है, जिसने कुछ conflicting claim किये थे, लेकिन बाकी कुछ और inscriptions को लेकर के हमने उस conflicting claim को sort out किया, आगे है inscription giving information about the religious sects, so बहुत सारे religious sects थे, institutions थे, बहुत सारी practices होती ही थी, उनके बारे में भी information हमको मिलती है, इसी की साथ-साथ, ये हमें उन sects या cult के बारे में भी information देता है, जिन्होंने अपने कोई record नहीं छोड़े, जैसे की आजीवक sect औ और naga sect, naga cult, so ये कुछ important चीज़ें हैं, inscription as a source of history के बारे में, अब एक सवाल उठता है, कि क्या हमें सभी की सभी inscriptions को रटने की जरूवत है, तयार करने की जरूवत है, तो इसका answer है नहीं, बिल्कुल भी नहीं, सबसे पहला गाम आपको क्या गरना है, आप पुराने prelims के question देखिए, UPSC के या concerned PSCs के, और देखिए कि किस-किस तरीके के उन्होंने questions पूछे हैं, inscription के उपर, गिंती के कुछ 8-10 प्रकार के inscription ही हैं, जो बार-बार वो repeat कर रहे हैं, तो अगर आप उन्हें practice करते रहे हैं, तो वो आपको अपने आप ही memorize हो जाएंगे, और उससे जो ब खैर आपको परिशान होने की जरुवत नहीं है, क्योंकि आगे जो हमारी वीडियोस आएंगी, हम उनमें dynasties को cover करने वाले हैं, और उनहीं में उनसे related जो inscriptions होंगे, हम उनको देखिए, जाने जे पहले एक चीज आप से और पूछना चाहूँगा, कि ये गजनी मूवी का सीन है, और ये हमारे आमिर खान साब है, तो इनके body के उपर है बहुत कुछ लिखा हुआ है, तो क्या हम इसको गजनी inscription कह सकते हैं, अब मुझे नहीं पता, ये आपके लिए है, प्लीज कॉमेंट सेक्शन में बताईए कि आप क्या सोचते हैं, So that's the end guys, so हमारे epigraphy का जो topic है, वो यहाँ पर खतम होता है, and I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, अगर पसंद आई है तो प्लीज कॉमेंट सेक्शन में बताईए कि आपको कौन कौन से पाट अच्छे लगे, अगर कोई doubt है, तो आप वो भी पूछे, तो बस यार वी कौन से टाल written, अब हर पसंद आईए कर दो पाट। कि आपको कली अवाल झाए हो। कि नहीं हो। कि उते हierraの वो कर दो चीडियो breeding।